हम जानते हैं कि कोशिका जीवन की संग्रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई होती है, क्या आप जानते हैं कि इसका वास्तव में क्या आर्थ है? इसका आर्थ है कि एकल कोशिका जीवन के सभी आधार भूत कार कर सकती है जैसे ग्रहन किये गए भोजन और श्वसनिय गैसों का परिवहन करना श्वसन उत्सरजन इत्यादी उत्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे कोशिका को परिभाशित करना कोशिका सिध्धांद को समझना कोशिका के लक्षणों को जानना कोशिका के क्रियात्मक्षित्रों को समझना कोशिका के विभिन आकारों को जानना विभिन कोशिका मापों को समझना कोशिका कोशिका सभी सजीव जीवों की संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई है और मानव शरीर के मूल भूद अंग है वयसक मानव शरीर में 75 ट्रिलियन कोशिकाएं होती है प्रतेक कोशिका प्रकार विशिस्ट कार करती है मनिश्यों में 200 कोशिका प्रकार होते है अंग्रेज सुक्ष्म दर्शिय वग्यानिक रॉबर्ट हुक ने सन 1665 में सबसे पहले शब्द कोशिका का वड़न किया था उन्होंने कार्क के पतले टुकडे का अध्ययन करके कोशिकाओं की खोच की और इन में मदुमक्की के छटे के समान छोटे छोटे बॉक्सों को कोशिकाओं का नाम दिया उनका विचार था कि कोशिकाओं केवल पौधों और कवकों में मौजूद है सबसे पहले एंटनी वान लिवन हॉक 1683 ने अपने घर में बनी सूख्ष्म दर्शी का उप्योग करके जीवाणूं, प्रोटजोवा, लाल रुधिर कोशिकाओं और शुकराणूं आदी जैसी मुक्त कोशिकाओं का अवलुकन किया था उन्होंने इन्हे सूख्ष्म जीव कहा उन्होंने मचली, पक्षी, मेंधक, कुत्तों और मनिश्यों की रुधिर कोशिकाओं का भी अवलुकन किया इसलिए ये ग्यात हुआ कि कोशिकाओं, जन्तूँं तथा पादपूं दोनों में पाई जाती है कोशिका सिध्धान्थ 1838 में, मेल्थियस स्लाइडेन, एक जर्मन वनस्पती विग्यानिक ने बहुत सारे पौधों के अध्यान के बाद पाया कि ये पौधे विभिन प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं, जो पौधों में उत्कूं का निर्मान करती है 1849 में, थियोडोर श्वान, एक ब्रीटिश प्राणे विग्यानिक ने विभिन प्रकार की जन्तु कोशिकाओं का अध्यान किया और बताया कि कोशिकाओं में एक पतली बाहे परत होती है, जिसे आजकल जीव द्रविचिली कहते हैं इसके आधार पर श्वान ने प्रतिपादित किया कि जन्तुओं और पौधों का शरीर कोशिकाओं और उनके उत्पादों से मिलकर बना है उन्होंने निशकर्ष निकाला कि कोशिका भित्ती की उपस्तिती पादप कोशिकाओं का एक विशिष्ट लक्षन है 1849 में स्लाइडेन और श्वान ने संयुक्त रूप से कोशिका सिध्धान्द को प्रतिपादित किया 1858 में रडोल्फ बर्चो एक जर्बन चिकसक ने कोशिकी ये पैथालोजी के विस्तरित अध्यन के बाद ये निशकर्ष निकाला कि कोशिकाएं पहले से उपस्तित कोशिकाओं से ही उत्पर्न होती है मूल कोशिका सिध्धान्द के साथ साथ आधोने कोशिका सिध्धान्द में चार कथन निहित है कोशिकाओं के लक्षन कोशिकाओं बेहत जटिल और संगटित होती है इनमें एक आनुवंशिक कारिक्रम और इसके उपयोग के साधन होते हैं. योधपादन करने में भी सक्षम होती हैं. ये उर्जा का अधिक्रहन और उपयोग करती हैं. इसके अलावा ये विभिन रासायनी कभी क्रियाओं और यांतरिक कतिविधियों को संपन्न करती हैं. ये उद्धीपन और स्वाता नियमन की प्रतिक्रिया करने में भी सक्षम होती हैं। कोशिकाओं के क्रियात्मक्षेत्र कोशिका के तीन क्रियात्मक्षेत्र हैं। जीवदरव इछिली सबसे बहरी, पतली, पारदरशी, लोच्चदार, और अर्धपारगम इछिली है। कोशिकाओं कोशिकाओं रवे एक अक्रिस्ट लिये तथा समांग कुलाईडी पदार्ध है, जो जीवदरव इछिली और के बीच उपस्तित होता है। केंद्रक, केंद्रक जिली से घिरी एक सा नचना है जिसके गुण सूत्रों में डी एने होता है. कोशिका आकार विभिन जीवों में कोशिकाओं के अलग अलग आकार होते हैं। गाल की कोशिकाओं चप्टी होती हैं। जर्म कोशिकाओं घनाप रूप में होती हैं। आत्र की कोशिकाएं स्तंबी होती हैं, यकरित की कोशिकाएं बहु भुजिये होती हैं, वसा कोशिकाएं गुलाकार होती हैं, पैरा मीश्यम स्लीपर के आकार का होता है, मुर्गी का अंडा अंडाकार होता है, चिकनी, पेशियां तर्गु के आकार की होती हैं, वर्णक कोशि पीशियां या तंत्रिका तंतु लंबे सूत्र जैसे होते हैं। में कोशिकाओं की माप काफी भिन्न होती है। सबसे छोटी ग्यात कोशिकाएं प्लियोरो निम्योनिया जैसे जीव, PPLO, माइकोप्लाजमा, गैली सेप्टिकम की हैं। जिनकी माप लगभग 0.1μm है। सबसे बड़ी जन्तु कोशिका शुतुर मुर्ग का अंडा है और इसकी माप लगभग 170, 135 mm है। प्रोकेरियोर्टिक कोशिकाओं की माप 1-10μm तक होती है जबकि यूकेरियोर्टिक कोशिकाओं का अकार 10-100μm तक होता है। पौधों में सबसे बड़ी कोशिका एसिटा बुलेरिया हरे शैवाल की है जिसकी माप लगभग 6-10 cm तक है। मानव शरीर में अधिकतर कोशिकाओं लंबाई में 2-3μm और परीधी में 20-30μm के बीच होती हैं। मानव शरीर में तंत्रिका कोशिका सबसे लंबी कोशिका है जो लगभग 3 फीट लंबी होती है। क्या आप जानते हैं। शब्द साइटोलोजी की खोज 1893 में हर्ट विग ने की थी। मैक्स शूलजे ने 1861 में जीव द्रविका सिधान्त प्रतिपादित किया। सैक्स ने 1874 में जैविक सिधान्त प्रतिपादित किया। सारांश आए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं। कोशिकाएं विस्तरित रूप से दो प्रकार पादप कोशिका और जन्तु कोशिका में विभाजित हैं। लैमार्क ने सबसे पहले बताया कि जीवित प्राने कोशिकाओं के बने हैं। शब्द जीव द्रवे की खोज पुरकिंचे ने की थी। स्लाइड एन वाश्वान ने 1838-1849 में कोशिका सिध्धांद प्रतिपादित किया। वे जर्मन जी वेक्यानिक थे। कोशिका सिध्धांद का एक अपवाद वाइरस हैं। शब्द कोशिका की खोज रॉबर्ट हुग ने की। और कोशिका को उन्होंने ही सबसे पहले देखा था। रॉबर्ट हुग द्वारा कार्क के पतले टुकडों में खोजी गई कोशिकाएं, वास्तों में कोशिका भित्तिया थी। केंद्रक की खोज रॉबर्ट ब्राउन द्वारा की गई। बिर्चो ने कोशिका वंशवली प्रतिपादित की कि कोशिकाओं का निर्मान सदेव पूर्विस्थित कोशिकाओं से होता है। उन्होंने होमनिस सेलूला कहा। शब्द सार कोड काउप्योग डुजाड इन द्वारा कोशिकाओं के सजीव पदार्थों के लिए किया गया था। प्रकाश सुक्ष्म दर्शी से देखा गया निवनतम कोशिका आकार 0.25 माइक्रो मीटर है। जीव द्रव्वे जटिल कॉलाइटी विलियन है और शरीर के कुलभार का 95 प्रदिशत बनाता है। ये जीवन का भौतिक आधार कहलाता है। डियोटो चेट ने सबसे पहले बताया था कि एक व्यक्ति में अनेक विभिन प्रकार की कोशिकाओं होती हैं। कोशिकाओं अपने आकार, माप और कारियों में भिन होती हैं। एक कोशिकी जीवों में कोशिका आकार जीव द्रविछिली द्वारा बनाया जाता है। उधरन, पैरामीश्यम और बाही कंकाल। अधिकतर पौधों और जन्तों में कोशिकाओं का आकार निश्चित होता है। बहु कोशिकी ये जीवों में कोशिका आकार इसके क्रियात्मक अनुकूलुनों पर और आंशिक रूप से जीव द्रवी के प्रिष्ट तनाओं, श्यानता, आसन कोशिकाओं द्वारा किया गया यांत्रिक कारे और कोशिका जिली की द्रवता पर निभर करता है। उधारन पादब कोशिकाओं में द्रव कोशिका भित्ती की उपस्ति थी। उधारन अनेक जन्तूओं के अंडे तरक रूपी होते हैं। उधारन चिकनी पेशी तंतू लंबे होते हैं। उधारन तंत्रिका कोशिकाओं शाखित होती हैं। उधारन त्वचा के क्रोमेटोफोर या वर्नक कोशिकाओं चकरिक होती हैं। उधारण, एरित्रोसाइट या लाल रुधिर कोशिकाएं आधी, विभिन कोशिकाओं की माप काफी भिन होती है, कुछ पादाप और जन्तू कोशिकाओं को नगन आखों से देखा जा सकता है, अधिकतर कोशिकाओं को केवल सूख्ष्म दर्शी से ही देखा जा सकता है, कोशिकाओं की माप जीवाणों की बहुत छोटी कोशिकाओं 0.2 से 5.0 माइक्रो मीटर से लेकर, शुत्र मुर्ग के बहुत बड़े अंडे यानी 18 सेंटिमीटर तक होती हैं, और पाथों में सबसे बड़ी कोशिका साइकस का भी जांट है, मनुष्यों की कुछ तंत्र का को एकल समुदरी शेवाल एसेटा बुलेरिया की उंचाई लगभग 10 सेंटिमीटर होती है, प्रो केरियोटिक कोशिकाओं की लंबाई प्राया 1 से 10 माइक्रो मीटर के बीच होती है, यो केरियोटिक कोशिकाओं औसतन बड़ी होती हैं, जो लगभग 10 से 100 माइक्रो मीटर के ब बहु कोशिकिये जीवों की विशिस्ट कोशिकाओं से बड़ा होता है उधारन एक कोशिकिये जीवों में अमीबा प्रोटियस सबसे बड़ा है जसकी लंबाई 0.6 mm या 60 µm होती है बहु कोशिके जीवों की विशिष्ट कोशिकाओं की माव 20 से 30 माइक्रोमीटर के बीच होती है सबसे छोटी कोशिकाएं माइकोप्लाज्मा गैली सेप्टिकम की हैं जो वाइरस और जीवानों के बीच का मध्यवर्ती जीव है उसकी माव लगभग 0.1 माइक्रोमीटर है